Good morning students. Today we will discuss finding HCF और GCD by short division method. कल हमने HCF और GCD निकालना सीखा था, वो था आ, हमने फैक्टर मेथड से सीखा था। अब है शॉर्ट डिवीजन मेथड। ये कैसे होता है बेटा? ये बहुत इजी होता है, बिल्कुल इजी है। इसमें जिस भी नंबर्स की, जैसे हमारे पास है फोर्टी, सिक्सटी फोर और एट्टी, इन तीनों को हमने इस तरह से लिख लेना है, तीनों नंबर्स को, ठीक है। और इनको हम इकट्ठे ही टू के साथ डील करेंगे। कल जो हमने डील किया था वो अलग अलग किया था, है ना। टू है सबसे छोटे टेबल से डील करेंगे और ये याद रखना है कि हम उस नंबर से इसको डील करेंगे, यहाँ टू से डील करें या थ्री से डील करें, आ, आ, वो किस चीज पे ऊपर डिपेंड करेगा कि ये तीनों नंबर है ना वो उस पर डिविजिबल होने चाहिए। उसके अगर हम डिवीजन करें तो उस पर पूरे पूरे डिविजिबल होने चाहिए, कोई रिमाइंडर नहीं बचना चाहिए। मतलब यहाँ टू से डिवि टू से डील करें या थ्री से डील करें, पहले हमें इनको देखना पड़ेगा कि ये तीनों टू से पूरे पूरे डिविजिबल हैं, तो वो तो हमें पिछले डिजिट से ही बेटा पता लग जाता है। अगर पीछे वाला डिजिट है वो इवन है, यानी zero two four six eight है पीछे वाला वंस वाला, तो वो टू से डिविजिबल होता है। तो यहाँ से हमें पता लग रहा है जीरो फोर जीरो है ना वंस वाला, तो इसका मतलब ये टू से डिविजिबल है, तो हमें पता लगा, इसलिए हमने टू से डिविजिबल करने। अब जो टू को फोर्टी के साथ डिवीजन करने पर जो आंसर आता है क्वोशेंट में, वो हमने यहाँ लिखना होता है कि टू ट्वेंटी ज़ा फोर्टी होता है ना, आप डिवीजन करके देख लें तो ट्वेंटी ज़ा आ जाएगा। अब टू के टेबल में सिक्सटी फोर कहाँ आता है नहीं आपको पता, तो आप टू से सिक्सटी फोर को डिवाइड करके देखें, ठीक है। जैसे सिंपल डिवीजन होती है ना वन डिजिट के साथ वो वाली, तो वो यहाँ थर्टी टू आ जाएगा। तो हमने टू को जब सिक्सटी फोर से डिवाइड किया तो थर्टी टू, टू को जब एट्टी से डिवाइड किया तो देखो बेटा क्या आ जाता है फोर्टी, फोर्टी टू ज़ा एट्टी होता है ना, तो यहाँ फोर्टी आ गया। अब हमारे पास न्यू डिजिट्स ये आ गए। अब फिर से हम देखते हैं कि इसको हम टू से करें या थ्री से डील करें, तो पीछे वाला वंस वाला देखो जीरो टू जीरो है ना पीछे वाले डिजिट, तो इसका मतलब पीछे इवन नंबर ही है, तो मतलब ये टू से डिविजिबल ही होगा। तो फिर से हम टू से डिवीजन करें, टू टेन ज़ा होता है ना बेटा ट्वेंटी, टू के टेबल में टेंथ प्लेस पे आता है ना ट्वेंटी, तो टू टेन ज़ा ट्वेंटी। टू के टेबल में थर्टी टू कहाँ आता है, ये देखो टू से डिवीजन करके देख लो सिक्सटीन, तो सिक्सटीन्थ, ठीक है। फिर फोर्टी, फोर्टी को हमने अभी करके देखा है ट्वेंटियथ, तो टू के साथ डिवीजन कर करके जो क्वोशेंट्स आते होते हैं बेटा वो यहाँ लिख देते हैं।
अब ये तीनों को देख के तो हमें पता लग ही रहा है कि ये तो तीनों ही टू के टेबल में होते ही हैं। ट्वेंटी भी होता है, सिक्सटीन भी होता है, टेन भी होता है। तो हम सीधा ही टू के टेबल से डिविजिबल कर रहे हैं। तीनों ही आने जरूरी हैं बेटा उस टेबल में जो हम यहाँ लिखते हैं। तो टू फाइव ज़ा टेन, टू सिक्स, टू एट ज़ा सिक्सटीन एंड टू टेन ज़ा ट्वेंटी होता है। अब टेन और एट तो टू के टेबल में आता है बट फाइव नहीं आता, तो इसके कारण अब हम इसको टू से डील नहीं कर सकते, थ्री से, ये तीनों अलग अलग टेबल में आएंगे या कोई किसी में दो पे आएगा, तीन पे, यानी तीनों नहीं इकट्ठे आएंगे। तो इसके कारण हम यहाँ पर ये स्टॉप कर देंगे अपना सम। अब जो यहाँ पर आ जाते हैं ना बेटा नंबर्स, उन सभी की multiply two cross two cross two किया, एट आ गया ना, यही हमारा एचसीएफ होता है। ठीक है, तो ये टू से डिविजिबल होने की ये होता है, अभी टू से डिविजिबल होता है, अगर पीछे वाला वन है वो इवन नंबर हो तो वो टू से डिविजिबल होता है, तो इसके कारण ये टू से, सबसे पहले टू से शुरू करना है, टू पे तीनों जा रहे हैं ठीक है, नहीं तो फिर थ्री से डील कर सकते हैं अगर ये तीनों नंबर थ्री पे डिविजिबल हो तो। बट अगर इनमें से एक भी नहीं जाता, तीनों ही एक ही टेबल पे जाने, तो वहां पर हमें स्टॉप करना पड़ता है। तो हमारा एचसीएफ क्या आ जाएगा, two cross two cross two is equal to eight. ठीक है, इसी से रिलेटेड ही आपका होमवर्क होगा। Thank you.